Hello everyone, welcome again to learn with Ditiman. NCERT book में class six chapter number seven आज हम पढ़ने वाले हैं, अशोक एक अनोखा सम्राट जिसने युद्ध का त्याग किया। तो मैंने आपको बताया कि ncert बुक जो है वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा कंपलसरी है। यदि हम कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो हमें उन बुक्स को ज़रूर पढ़ना चाहिए जो कि इस वक्त स्कूल में चल रही है, ठीक है। और आपको पता है कि एक जो टीचर होता है उसके लिए तो ये ज़रूरी होता है कि जो बच्चों को पढ़ाएगा तो वह उसे पढ़कर तो ज़रूर आए। तो आप लोगों के लिए तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। यदि आप फर्स्ट ग्रेड की, सेकंड ग्रेड की, थर्ड ग्रेड की, रीट की, आरएएस तक की यदि तैयारी कर रहे हैं तो आपको ncert जो है वो पढ़ना बहुत ज़रूरी है। और ये मैं बताती रहती हूँ, बच्चे सुनते भी हैं फिर भी जो है वो बात नहीं मानते हैं और डायरेक्ट जो है वो टॉपिक पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। आपको पहले बुक को पढ़ना है, उसके बाद जो है वो आप किसी भी टॉपिक को सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ सकते हैं। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। रोशन के रुपए। जन्मदिन पर रोशन को दादाजी से कड़क नोट मिले। उसने उन्हें अपने हाथ में दबा रखा था। उसे एक नया सीडी खरीदने का बहुत मन था, लेकिन साथ ही वह बिल्कुल नए कड़क नोटों को देखना और छू कर महसूस करना चाहती थी। तभी उसने पाया कि सभी नोटों में दाहिनी तरफ जो है वो गांधी जी का मुस्कुराता चेहरा बना हुआ था और बाईं तरफ जो है छोटे-छोटे शेर के चित्र बने हुए थे। उसने सोचा आखिर यहाँ शेर क्यों बने हुए हैं। तो देखिए, एक बहुत बड़ा राज्य, एक साम्राज्य। हम जिन शेरों के चित्र रुपए और पैसे पर देखते हैं उनका एक लंबा इतिहास है। उन्हें पत्थरों को जो है काट कर बनाया गया और फिर उन्हें जो है सारनाथ में एक विशाल स्तंभ पर स्थापित किया गया था। तो हमने जो है चैप्टर सिक्स में सारनाथ के बारे में पढ़ा था। सबसे पहले सारनाथ जो कि कहाँ है, वाराणसी के पास में, यहाँ सबसे पहले बुद्ध ने क्या दिया था, अपने उपदेश दिया था, ठीक है। इतिहास के महानतम राजाओं में से एक अशोक के निर्देश पर इसके जैसे कई स्तंभों और पत्थरों पर जो है अभिलेख उत्कीर्ण किए गए। इसके पहले कि हम ये जानें कि इन अभिलेखों में क्या लिखा है, सबसे पहले हमें क्या समझना होगा, उनके राज्य को साम्राज्य क्यों कहा जाता था, ठीक है। यहाँ पर देखिए शेरों वाला एक स्तंभ आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पर जो है वो शेर हैं, ठीक है। तो ये जो है अभिलेख जो है वो उत्कीर्ण करवाए गए थे अशोक के द्वारा। तो अशोक जो है वो सबसे पहला सम्राट था जिसने अपने अभिलेखों के माध्यम से जो है प्रजा को संबोधित किया था। अशोक जिस साम्राज्य पर शासन करते थे इसकी स्थापना उनके दादा चंद्रगुप्त मौर्य ने तेईस सौ साल पहले की थी।
चाणक्य या कौटिल्य नाम के एक बुद्धिमान व्यक्ति ने चंद्रगुप्त की सहायता की और चाणक्य के कई विचार जो हैं हमें किसमें मिलते हैं? अर्थशास्त्र नामक किताब में मिलते हैं। तो अभी तक जो भी हमने पढ़ा है, आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट यही लाइन है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने 2300 साल पहले मौर्य साम्राज्य की स्थापना चाणक्य या कौटिल्य नाम के जो बुद्धिमान जो व्यक्ति थे उनके हेल्प से की थी। और चाणक्य की पुस्तक का नाम है अर्थशास्त्र, और आप सभी जानते हो। फिर देखिए वंश किसे कहेंगे? जब एक ही परिवार के कई सदस्य एक के बाद एक राजा बनते हैं तो उन्हें एक ही वंश का कहा जाता है। तो मौर्य वंश में तीन महत्वपूर्ण राजा हुए। कौन से? चंद्रगुप्त, जिन्होंने मौर्य वंश की नींव रखी, उनका बेटा बिंदुसार और उसके बाद जो है बिंदुसार का पुत्र अशोक सम्राट। साम्राज्य में बहुत से नगर थे। इसमें साम्राज्य की इनमें जो है साम्राज्य की राजधानी पाटलिपुत्र, उज्जैन और तक्षशिला जैसे नगर प्रमुख थे। ठीक है, तो साम्राज्य में बहुत सारे नगर थे, इनमें साम्राज्य की राजधानी पाटलिपुत्र, उज्जैन और तक्षशिला ये जो है वो महत्वपूर्ण नगर थे। तो मौर्य साम्राज्य के समय जो है राजधानी कौन सी थी? पाटलिपुत्र। तक्षशिला जो है वह उत्तर पश्चिम और मध्य एशिया के लिए आने जाने का मार्ग था और दूसरी ओर जो उज्जैन था वह उत्तरी भारत से दक्षिणी भारत जाने वाले रास्ते में पड़ता था। तो शायद नगरों में व्यापारी और सरकारी जो अधिकारी हैं, शिल्पकार जो है यहाँ रहा करते थे। ठीक है, और इन मार्गों का प्रयोग करते थे। तो ये देखिए, ये रहा तक्षशिला। ठीक है, उत्तर पश्चिम की तरफ है ये। दूसरा था प्रमुख जो इस नगर था उज्जैन, और तीसरा हमने बात की थी पाटलिपुत्र। तो ये मौर्यों की राजधानी रही थी पाटलिपुत्र। तो ये महत्वपूर्ण नगर आप ध्यान में रखेंगे कि ये कहाँ कहाँ पर है। ठीक है, उसके बाद जो है अशोक जो है उन्होंने अभिलेखों के माध्यम से प्रजा को संबोधित किया था, प्रजा के हित में कार्य किया था। तो यहाँ पर पूछा जाएगा आप लोगों से एग्जाम में कि अशोक के अभिलेख जो है कहाँ कहाँ से मिले, तो वो स्थल जो है वो आपको ध्यान में रखने हैं। तो आपको ध्यान में रखना है मानसेरा है, सहबाजगढ़ी है, ठीक है, उसके बाद जो है वो आप देखते हैं टोपरा है, मेरठ है, रामपुरवा है, लोरिया है, राज है, ठीक है, इलाहाबाद का जो है स्तंभ है, यहाँ पर जो है इनके अभिलेख मिले हैं। गुर्जर है, कौशाम्बी, रूपनाथ, सांची, गिरनार। तो ऐसे पूछा जाएगा आप लोगों से कि जो गिरनार से प्राप्त जो अभिलेख है या गिरनार जो है वो कहाँ पर है जहाँ अशोक के अभिलेख प्राप्त हुए, तो आपको बताना है गुजरात है, ठीक है। कलिंग ये कहाँ पर, वर्तमान जो उड़ीसा है यहाँ पड़ता है, यहाँ से दो मिले हैं अभिलेख, धौली, जौगढ़, ठीक है, यहाँ से मिले हैं। सोपारा का अभिलेख है, मस्की, तो यहाँ पर आप दक्षिण में देखेंगे ब्रह्मगिरी, ऐरागिरी। तो ये जगह कहाँ कहाँ पर हैं ये आपको ध्यान में रखने हैं। और तीन जो प्रमुख नगर हैं तक्षशिला, पाटलिपुत्र और उज्जैन, ये ध्यान में रखना है।
राज्य साम्राज्य से कैसे भिन्न है? तो हमने अशोक के जो साम्राज्य है उसको हमने राज्य नहीं कहा, क्या कहा? साम्राज्य कहा। ये अलग कैसे है? क्योंकि साम्राज्य जो है वो राज्यों से बड़े होते हैं, उनकी रक्षा के लिए बड़ी सेना की जरूरत होती है, इसलिए सम्राटों को राजाओं की तुलना में ज़्यादा संसाधनों की जरूरत होती है। इसी कारण उन्हें बड़ी संख्या में कर इकट्ठा करने वाले अधिकारियों की भी जरूरत होती है। तो इस वजह से एक राज्य जो है वो साम्राज्य से अलग होता है, वह साम्राज्य जो है वो बड़ा होता है। साम्राज्य का प्रशासन, चूँकि मौर्य साम्राज्य बहुत बड़ा था इसलिए अलग अलग हिस्सों पर अलग अलग ढंग से शासन किया जाता था। पाटलिपुत्र और उसके आसपास के इलाकों पर सम्राट का जो है सीधा नियंत्रण था। इसका मतलब यह हुआ कि इस इलाके के गांवों और शहरों के किसानों, पशुपालकों, शिल्पकारों, व्यापारियों से कर इकट्ठा करने के लिए राजा अधिकारियों की नियुक्ति करता था। जो राजा के आदेशों का उल्लंघन करते थे अधिकारी उनको सजा देते थे। इनमें से कई अधिकारियों को वेतन भी दिया जाता था। संदेश वाहक एक होता था जो एक जगह से दूसरी जगह घूमते ही रहते थे, ठीक है, और राजा के जासूस अधिकारियों के कार्यकलाप पर वो नजर रखते थे। इन सब के ऊपर एक सम्राट था जो कि राज परिवार और वरिष्ठ मंत्रियों की सहायता से सब पर नियंत्रण रखता था। मौर्य साम्राज्य के भीतर जो है कई छोटे छोटे क्षेत्र या प्रांत भी थे। इन पर तक्षशिला या उज्जैन जैसी प्रांतीय राजधानियों से शासन किया जाता था। तो पाटलिपुत्र के आसपास पर तो सम्राट का सीधा नियंत्रण होता था और तक्षशिला और उज्जैन जैसे ये नगर जो थे, प्रसिद्ध जो नगर थे, यहाँ पर प्रांतीय राजधानियां होती थी, इनसे शासन किया जाता था। कुछ हद तक पाटलिपुत्र से इन क्षेत्रों पर नियंत्रण भी रखा जाता था। अक्सर जो है, जो राजा के बेटे होते थे राजकुमार, इनको जो है वहां पर राज्यपाल या गवर्नर बनाकर भेजा जाता था। लेकिन ऐसा लगता है कि इन जगहों पर स्थानीय परंपराओं और नियमों को ही जो है माना जाता था। प्रादेशिक केंद्रों के बीच जो है विस्तृत क्षेत्र भी होते थे। इनके इलाकों में मौर्य शासक सिर्फ मार्गों और नदियों पर ही नियंत्रण रखने की कोशिश करते थे, जो कि आवागमन के लिए महत्वपूर्ण थे। यहाँ से उन्हें भी जो भी संसाधन कर और भेंट के रूप में मिलते थे, इसे वो इकट्ठा किया जाता था। उदाहरण के लिए अर्थशास्त्र जो किताब है कौटिल्य चाणक्य के द्वारा लिखी हुई, इसमें लिखा है कि उत्तर पश्चिम जो था वह कंबल के लिए और दक्षिण भारत जो है वह सोने और कीमती पत्थरों के लिए प्रसिद्ध था। अब हमने जो नोट किए प्रसिद्ध स्थल जहां से अभिलेख प्राप्त हुए, ठीक है, अशोक के, उसके बाद आपकी इंपॉर्टेंट लाइन ये है कि अर्थशास्त्र जो है उसमें उत्तर पश्चिम जो है वो कंबल के लिए प्रसिद्ध था, दक्षिण भारत जो है वो सोना और कीमती पत्थर के लिए प्रसिद्ध था। तो संभव है कि संसाधन जो है वो नजराना या हम कर कह सकते हैं इसके रूप में इकट्ठा किया जाता था।
अब नजराना जो है इसका अर्थ जो है वो लिखा हुआ है यहाँ पर, जहाँ कर नियमित नियमित ढंग से इकट्ठे किए जाते थे, वहीं पर नजराना जो होता है वो अनियमित रूप से जब भी संभव हो इकट्ठा किया जाता था। यानी हम इसको एक तरीके का जो है वो कर कह सकते हैं, लेकिन कर की क्या कंडीशन होती है? कर जो है वो नियमित ढंग से इकट्ठा किया जाता था, जबकि जो नजराना होता है वो अनियमित रूप से जब भी संभव हो इकट्ठा किया जाता था। ठीक है, ऐसे नजराने विविध पदार्थों के रूप में प्राय ऐसे लोगों से लिए जाते थे जो स्वेच्छा से इसे देते थे। तो याद रखना है, कर जो है वह जबरन लिया जाता था, जबकि नजराना जो है वह स्वेच्छा से इकट्ठा किया जाता था। राजधानी में सम्राट, तो मैगनस्थीज जो है चंद्रगुप्त के दरबार में पश्चिम एशिया के यूनानी राजा सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था। मैगनस्थीज ने जो कुछ देखा उसका विवरण जो है इसने भी अपनी पुस्तक में किया। तो तो यहाँ पर मैगनिस्थीज की जो बुक थी जिसका नाम था इंडिका, तो मैगनिस्थीज ने अपनी इंडिका में क्या लिखा सम्राट के बारे में कि सम्राट का जनता के सामने आने के अवसरों पर शोभा यात्रा के रूप में जश्न मनाया जाता है। उन्हें एक सोने की पालकी में ले जाया जाता है। उनके अंगरक्षक सोने और चांदी से अलंकृत हाथियों पर सवार रहते हैं। कुछ अंगरक्षक पेड़ों को लेकर चलते हैं। इन पेड़ों पर प्रशिक्षित तोतों का एक झुंड रहता है जो सम्राट के सिर के चारों तरफ चक्कर लगाता रहता है। तो यहाँ पर सम्राट की जो है प्रशंसा में जो है कह रहे हैं कौन, मैगनिस्थीन, अपनी बुक इंडिका में। ठीक है, तो जो कुछ उन्होंने वहां देखा मौर्य साम्राज्य में उसी को अपनी किताब में लिख दिया। राजा सामान्यतः हथियारबंद महिलाओं से घिरे होते हैं। वे हमेशा इस बात से डरे रहते हैं कहीं कोई उनकी हत्या करने की कोशिश ना करे। उनके खाना खाने के पहले खास नौकर उस खाने को पहले चखते हैं। वे लगातार दो रात एक ही कमरे में नहीं सोते थे। ठीक है, तो यहाँ पर जो है आप खुद देखिए कि मौर्य काल में जो सम्राट होता था उसकी रक्षा के लिए क्या-क्या किया जाता था। कुछ खाना भी यदि खाता था सम्राट तो उसको पहले ही टेस्ट करके देख लेते उसमें कोई समस्या तो नहीं है। और पाटलिपुत्र के बारे में क्या लिखा, अभी हमने पढ़ा सम्राट के बारे में। पाटलिपुत्र जो कि आधुनिक पटना में, यहाँ एक विशाल खूबसूरत नगर है पाटलिपुत्र। कौन कह रहे हैं? मैगनस्थीज। यह एक विशाल प्राचीर से घिरा है। इसमें 570 बुर्ज हैं, चौसठ द्वार हैं, दो और तीन मंजिल वाले घर लकड़ी कच्ची ईंटों से बने हैं। राजा का महल भी जो है काठ से बना है। ठीक है, याद रखना, काठ से बना है, जिसे पत्थर की नक्काशी से अलंकृत किया गया। यह चारों तरफ के उद्यानों और चिड़ियों के बने बसेरों से घिरा है। इस तरीके से हमने साम्राज्य के बारे में जाना। अब हम जानेंगे सम्राट अशोक के बारे में। अशोक मौर्य वंश के प्रसिद्ध शासक थे। वह ऐसे पहले शासक थे जिन्होंने अभिलेखों द्वारा जनता तक अपने संदेश पहुंचाने की कोशिश की। तो उन्होंने अभिलेखों में उत्कीर्ण करवाया था अपने संदेशों को। अशोक के ज्यादातर अभिलेख जो हैं वो प्राकृत भाषा और ब्राह्मी लिपि में है। ठीक है, ध्यान में रखना है।
कलिंग युद्ध का वर्णन करता हुआ अशोक का जो अभिलेख है, उसमें अशोक ने क्या कहा इस अभिलेख में कि राजा बनने के आठ साल बाद जो है मैंने कलिंग को विजय कर ली थी। लगभग डेढ़ लाख लोग जो है वो बंदी बना लिए गए, एक लाख से ज़्यादा लोग मारे गए। तो इस वजह से अशोक को जो है काफ़ी जो है परेशानी हुई, बहुत दुख हुआ। क्यों दुख हुआ? क्योंकि जब किसी स्वतंत्र देश को जीता जाता है तो बिल्कुल लाखों लोग मारे जाते हैं, बहुत सारे बंदी बनाए जाते हैं, इसमें ब्राह्मण होते हैं, श्रमण होते हैं। जो लोग अपने सगे संबंधियों मित्रों को बहुत प्यार करते हैं, दासों मृतकों के प्रति दयावान होते हैं, वे भी युद्ध में या तो मारे जाते हैं या अपने प्रियजनों को खो देते हैं। तो ये सब देखकर जो है वो अशोक बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, बहुत दुख उनको होता है। तो इसीलिए मुझे पश्चाताप हो रहा है। अब मैंने जो है धम्म पालन करने एवं दूसरों को इसकी शिक्षा देने का निश्चय किया है। मैं मानता हूँ कि धम्म के माध्यम से लोगों का दिल जीतना बलपूर्वक विजय पाने से ज़्यादा बेटर है। मैं ये अभिलेख भविष्य के लिए एक संदेश के रूप में इसलिए उत्कीर्ण कर रहा हूँ कि मेरे बाद जो है मेरा बेटा और मेरा पोता वो भी युद्ध ना करें, बल्कि इसके बजाय क्या करें, धम्म को जो है कैसे बढ़ाना है ये सोचें। ठीक है, तो अशोक जो हैं जिन्होंने अपने तेरहवें शिलालेख में जो है कलिंग युद्ध का वर्णन किया और किस तरीके से जो है उन्होंने धर्म जो है उसको बढ़ाना है और युद्ध जो नीति है उसको बिल्कुल समाप्त कर देना है, तो इसका निश्चय उन्होंने किया और अभिलेखों में ये चीज़ उत्कीर्ण करवाई कि उनके बाद जो है जो भी उनके वंश के होंगे वो इस चीज़ को जाने। कलिंग की लड़ाई से युद्ध को लेकर अशोक के विचारों में कैसे परिवर्तन हुआ, तो मैंने आपको ये समझा दिया है कि किस तरीके से अशोक ने जब देखा कि युद्ध में तो सगे संबंधी, जन धन हर चीज़ की हानि होती है, ठीक है, तो इसके बजाय जो है वो धर्म पालन से जो है वो दूसरों को समझाना ये ज़्यादा अच्छा है। धम्म जो है वो संस्कृत शब्द धर्म का जो है वो प्राकृतिक रूप है, ठीक है, तो धम्म जो है वो संस्कृत शब्द है और इसका जो प्राकृतिक रूप है वह है धर्म। अशोक का कलिंग युद्ध, कलिंग जो है वो कहाँ है, तो हमने मैप में देखा था उड़ीसा है, तो उसी का जो है वो प्राचीन नाम कलिंग, ठीक है। अशोक ने कलिंग को जीतने के लिए एक युद्ध लड़ा, लेकिन युद्ध जनित हिंसा, खून खराबा देखकर उन्हें युद्ध में वितृष्णा हो गई। उन्होंने निर्णय लिया कि भविष्य में कभी युद्ध नहीं करेंगे। तृष्णा शब्द जो है वो हमने किसमें देखा था, जब हमने पिछला अध्याय पढ़ा था महात्मा बुद्ध का, ठीक है, तो उसमें जो है वो तृष्णा शब्द को बहुत अच्छे से समझाया गया है, तो इसके लिए आप जो है लास्ट वीडियो को जरूर देखें। अशोक का धम्म क्या था? धम्म क्या था? अशोक के धम्म में किसी देवता की पूजा या किसी कर्मकांड की आवश्यकता नहीं थी। उन्हें लगता था कि जैसे पिता अपने बच्चों को अच्छे व्यवहार की शिक्षा देते हैं, वैसे ही उनका कर्तव्य है कि अपनी प्रजा को जो है वो निर्देश दें। वे बुद्ध के उपदेशों से बहुत ज़्यादा प्रेरित हुए थे।
ऐसी कई समस्याएँ थी जिसके लिए उनमें संवेदना थी। उनके साम्राज्य से अलग अलग धर्मों को मानने वाले लोग थे। इससे कई बार जो है टकराव पैदा हो जाता था। जानवरों की बलि चढ़ाई जाती थी, दासों और नौकरों के साथ क्रूर व्यवहार किया जाता था। इनके अलावा परिवार में पड़ोसियों के बीच भी जो है झगड़े होते रहते थे। अशोक ने यह महसूस किया कि इन समस्याओं का निदान जो है उनका कर्तव्य है। इसीलिए उन्होंने धम्म महामात्र नाम के अधिकारियों की नियुक्ति की, जो जगह जगह जाकर जो किसकी शिक्षा देंगे? धम्म की शिक्षा देंगे। ठीक है, तो यहाँ पर कुछ भी ऐसा समझाने वाला नहीं है। तो जो धम्म है इसका अर्थ क्या है? धर्म, धर्म की शिक्षा। उत्कृष्ट पॉलिश वाले पत्थर की इस मूर्ति को देखो, यह बिहार के रामपुरवा में मिले एक मौर्यकालीन स्तंभ का हिस्सा है। अभी इसे जो है कहाँ रखा गया है? राष्ट्रपति भवन में रखा गया है। तो ये इंपॉर्टेंट लाइन है कि बिहार के रामपुरवा में मिला एक मौर्यकालीन स्तंभ, ठीक है, इसे जो है वो अब वर्तमान में जो है हमें कहाँ मिलेगा ये? तो राष्ट्रपति भवन में ये मिलेगा। तो इसका जो है एक नमूना है, ये आप देख सकते हो। इसके अतिरिक्त अशोक ने अपने संदेश जो है कई स्थानों पर शिलाओं, स्तंभों पर खुदवा दिए। अधिकारी जो थे ना महामात्र, इनको ये निर्देश दिया गया कि वे राजा के संदेश को उन लोगों को पढ़कर सुनाएँ जो खुद पढ़ नहीं सकते। अशोक ने धम्म के विचारों को प्रसारित करने के लिए सीरिया, मिस्र, ग्रीस, श्रीलंका में भी अपने राजदूत देखे। उन्होंने सड़कें बनवाई, कुएँ खुदवाए, विश्राम गृह बनवाए। इसके अतिरिक्त उन्होंने मनुष्यों, जानवरों की चिकित्सा की भी व्यवस्था की। तो देखिए, युद्ध के बाद जो है अशोक का जब मन इतना परिवर्तित हो गया तो इन्होंने बहुत ही अच्छे कार्य किए थे। अपनी प्रजा के लिए अशोक का क्या संदेश था? लोग विभिन्न अवसरों पर अनुष्ठान करते हैं। उदाहरण के लिए जब वे बीमार होते हैं, जब उनके बच्चों का विवाह होता है, बच्चों के जन्म पर जब यात्रा शुरू करते हैं, तो वे तरह तरह के अनुष्ठान करते हैं। ये कर्मकांड किसी काम के नहीं है। ठीक है, अशोक जो है वो अपने संदेश में प्रजा को ये कह रहे हैं ये किसी काम के नहीं है कि यदि आप जो है वो बीमार हैं तो अनुष्ठान कर रहे हैं, बच्चों का विवाह है अनुष्ठान कर रहे हैं, जन्म हो रहा है, यात्रा हो रही है अनुष्ठान कर रहे हो, तो ये जो है किसी काम के नहीं है ये कर्मकांड। इसके बदले यदि लोग दूसरी रीतियों को माने तो वो ज़्यादा फलदायी होगी। तो ये अन्य प्रकार की रीतियाँ क्या हैं? तो जो अशोक बोल रहे हैं ये सब महात्मा बुद्ध के विचार हैं आप, ठीक है, उन्हीं के जो है उपदेश हैं ये। ये है कि अपने दासों और नौकरों के साथ जो है अच्छा व्यवहार करना, बड़ों का आदर करना, सभी जीवों पर दया करना, ब्राह्मणों और श्रमणों को दान देना। तो आप देख रहे हो कि महात्मा बुद्ध के जो उपदेश हैं उनमें हमें यही चीज़ जो है वो सुनने को, पढ़ने को मिलती है। ठीक है, तो अशोक जो है वह बौद्ध धर्म से काफ़ी प्रभावित हुए थे, तो उन्हीं के महात्मा बुद्ध के जो उपदेश हैं, शिक्षा जो है, वही जो है प्रजा को देते हैं। अपने धर्म की प्रशंसा या दूसरों के धर्म की निंदा करना दोनों ही बातें गलत हैं। ठीक है, तो अपने धर्म की प्रशंसा और दूसरों के जो धर्म है, यानी कोई जो है दूसरे धर्म का है तो उसको जो है वो आप निंदा कर रहे हो उसकी, तो दोनों ही गलत है।
हर किसी को दूसरे धर्म का आदर करना चाहिए। यदि कोई अपने धर्म की बड़ाई और दूसरे के धर्म की बुराई करता है तो वास्तव में अपने धर्म को ज़्यादा नुकसान पहुँचा रहा है, क्योंकि धर्म में ऐसा कहीं भी नहीं लिखा है। इसीलिए हर किसी को दूसरे के धर्म के प्रमुख विश्वासों को समझने की कोशिश करते हुए उसका सम्मान करना चाहिए, आदर करना चाहिए। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने लिखा कि उनके धर्मादेश आज भी हमसे एक ऐसी भाषा में बात करते हैं जिन्हें हम समझ सकते हैं और जिनमें हम बहुत कुछ सीख भी सकते हैं। अशोक ने धर्म के विचारों को दूर दूर तक फैलाने के लिए उन बातों को बताया जो आपके अनुसार आज भी प्रासंगिक है। अशोक के संदेश के उन हिस्सों को बताओ जो आज भी प्रासंगिक हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा साइड में आप देखें कि ब्राह्मी लिपि जो है, आधुनिक भारत की ज़्यादातर लिपियाँ जो है पिछले सैकड़ों वर्षों में ब्राह्मी लिपि से ही उत्पन्न हुई। यहाँ आप ए अक्षर को अलग अलग भाषाओं की लिपियों में देख सकते हो। तो ये जो लिपि है जिसको हम जानते हैं, ये कौन सी है? देवनागरी लिपि, ठीक है? तो यही जो ए है, ये आरंभिक जो ब्राह्मी थी इस तरीके से लिखा जाती थी, ठीक है? बांग्ला में ये जो आ है ये ऐसे लिखते हैं, मलयालम में आ ऐसे लिखते हैं और तमिल में ऐसे लिखते हैं। तो ये जो है वो विभिन्न लिपि हैं, ठीक है? और तो प्राचीन जो लिपि थी, आरंभिक जो ब्राह्मी थी, वह ये लिपि है, ठीक है? उसके बाद जो है आज जो हम जानते हैं वह है देवनागरी लिपि, जिसमें हम जो है लिखते हैं, जो भी आपको यहाँ पर लिखा हुआ दिख भी रहा है। अन्यत्र में क्या है, देखिए, मौर्य साम्राज्य के उभरने से थोड़ा पहले 2400 वर्ष पहले चीन में सम्राटों ने चीन की दीवार का निर्माण शुरू किया। तो मौर्य साम्राज्य से पहले जो है स्टार्ट हो गया था चीन की दीवार, ठीक है? ये आप देख सकते हो, ये रही चीन की दीवार। तो आपको पता है विश्व की सबसे लंबी दीवार है यह चीन की दीवार। इसे बनाने का उद्देश्य क्या था कि उत्तरी सीमा की पशुपालक लोगों से जो है वो रक्षा करना था। अगले 2000 वर्षों तक इस दीवार का निर्माण कार्य जो चलता रहा। देखो 2400 वर्ष पहले स्टार्ट हुआ, 2000 वर्षों तक चलता रहा, क्योंकि साम्राज्य की सीमाएँ बदलती रहीं। यह दीवार लगभग चौसठ सौ किलोमीटर लंबी है, ठीक है? तो बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, ज्योग्राफी की दृष्टि से आपसे पूछा जा सकता है कि चीन की दीवार जो है वो कितने किलोमीटर लंबी है? चौंसठ सौ किलोमीटर लंबी है तथा पत्थर और ईंट से बनी हुई है। किससे बनी हुई है? पत्थर से बनी हुई है और ईंट से बनी हुई है। इसकी ऊपरी सतह जो है वो सड़क जैसी चौड़ी है। इस दीवार को बनाने के लिए हजारों लोगों को काम करना पड़ा। हर 100-200 मीटर की दूरी पर इस पर निगरानी के लिए जो है वो बुर्ज भी बनाए गए, ठीक है, ताकि जो है वो निगरानी की जा सके। यहाँ उपयोगी शब्द हमने क्या देखे? साम्राज्य देखा, राजधानी देखी, अधिकारी, संदेशवाहक। संदेशवाहक कौन था? तो फटाफट से दिमाग में जो है ये चीज़ आपके आ जानी चाहिए। अभी हमने पढ़ा है कि संदेशवाहक जो है वो कौन था।
तो राजा के जो जासूस होते थे उन पर जो है वो निगरानी रखने का काम जो है ये संदेश वाहक करते थे, ठीक है। अब फटाफट से जो है वो हम इसके क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं, ये भी समझ में आ जाएगा आपको कितने ध्यान से आप सुन रहे थे मुझे। फटाफट से अगर आप आंसर आपके दिमाग में आ जा रहा है इसका मतलब आपने बहुत ध्यान से सुना, यदि नहीं आ रहा है तो आपके ऊपर से ये चैप्टर जो है वो गुजर गया है, आपको पता भी नहीं चला है और आपने इसको ऐसे सोचा कि ये जो है बहुत ही आसान है, इसमें जो है वो पढ़ने के लिए कुछ भी नहीं है। क्वेश्चन आंसर के माध्यम से जो है वो आपको समझ में आएगा, चैप्टर में बहुत सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट थी। मौर्य साम्राज्य में विभिन्न काम धंधों में लगे हुए लोगों की सूची बनाओ। तो हमने किस किस के बारे में पढ़ा था जो लोग काम धंधों में लगे हुए थे, ठीक है। तो आपको ध्यान में रखना है कि एक जो है वो कृषक के बारे में हमने पढ़ा था, ठीक है, शिल्पकार के बारे में पढ़ा था, संदेश वाहक के बारे में पढ़ा, ये मैंने आपको अभी बताया, ठीक है, पशुपालक जो है उसके बारे में पढ़ा, और हमने किसके बारे में पढ़ा, शिकारी, शिकारी जो है उसके बारे में पढ़ा, फूल विक्रेता के बारे में पढ़ा, ठीक है, और यहाँ तक कि जो है हमने पढ़ा व्यापारी के बारे में, ठीक है, अधिकारी के, सरकारी जो अधिकारी है उसके बारे में पढ़ा। तो इस तरीके से आपके दिमाग में भी ये चीज़ आ जानी चाहिए थी। कोई भी चीज़ सरल नहीं होती है। यदि आप सोच रहे हैं कि चैप्टर सिक्स है, class -6 है और चैप्टर नंबर सेवन है, class -6 जो कि बहुत छोटी क्लास है, तो ये तो हम ऐसे ही रीड कर लेंगे और इसमें कुछ भी पढ़ने का नहीं है, जबकि आपके एग्जाम में जो है यहाँ से प्रश्न जो है वो पूछे भी गए हैं और आगे भी पूछे जाएंगे। नेक्स्ट देखो, रिक्त स्थानों को भरो जहां पर सम्राटों का सीधा शासन था। जो भी इंपॉर्टेंट लाइन होती है वो मैं आपको पढ़ाते हुए बताती जाती हूँ कि ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो उसको ध्यान में रखा करो। जहां पर सम्राटों का सीधा शासन था वहां अधिकारी क्या वसूलते थे। तो सोचो इसका आंसर जो है वो क्या होने वाला है। अब कई बच्चे जो हैं वो सिर्फ देखते हैं और वीडियो को फटाफट से जो है केवल चैप्टर पढ़ के और अंत तक भी नहीं देखते हैं इसके प्रश्न उत्तर क्या हैं, क्या हमें आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आंसर क्या होगा, यहाँ आंसर होगा कि जो अधिकारी हैं वो क्या वसूलते थे, नजराना वसूलते थे या कर वसूलते थे, कर वसूलते थे। राजकुमारों को अक्सर प्रांतों में डैश के रूप में भेजा जाता था। तो यहाँ पर जो आंसर आएगा वो आएगा गवर्नर, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मौर्य शासक आवागमन के लिए महत्वपूर्ण डैश और डैश पर नियंत्रण रखने का प्रयास करते थे। तो किस पर रखते थे आवागमन के लिए? वह रखते थे, एक तो नदियां थीं, ठीक है, नदियों पर नियंत्रण रखते थे, और दूसरा हमने क्या पढ़ा था कि जो आने जाने वाले जो रास्ते होते थे, मार्ग, उन पर नियंत्रण रखने की कोशिश करते थे। प्रदेश में रहने वाले लोग मौर्य अधिकारियों को डैश दिया करते थे। तो कर तो हमने देख लिया, ठीक है, जहाँ पर सम्राट का सीधा शासन था वो डायरेक्ट जो है वो कर वसूलते थे। जो प्रदेश में रहने वाले जो लोग थे, इनसे जो मौर्य अधिकारी थे, तो वह किसी भी समय कोई फिक्स नहीं था, यहाँ पर जो है उनको क्या दिया जाता था, नजराना। ठीक है, तो लोग जो है वो नजराना मौर्य अधिकारियों को दे देते थे। बताओ कि निम्नलिखित वाक्य जो है वो सही है या गलत है। तो यहाँ पर तो आप कर ही लोगे आसानी से, फिर भी जो है हम देख लेते हैं। उज्जैन उत्तर पश्चिम की तरफ आवागमन के मार्ग पर था, क्या ये सही है या गलत है? तो फटाफट से जो है वो आप सोचिए और इसका आंसर जो है कमेंट में देने की कोशिश भी किया करिए। वीडियो को जो है वो पोज करें और फिर जो है इसका आंसर देने की कोशिश करें। तो हमने मैप में, अगर आपको मैप भी याद है तो मैप में आपने देखा था उज्जैन कहाँ है, ठीक है, तो मध्य प्रदेश के आपने देखा था वहाँ पर उज्जैन पड़ता है। तो उत्तर पश्चिम की तरफ आवागमन का मार्ग था, ये तो गलत है। तो इसका आंसर जो है वो क्या होना चाहिए था, उज्जैन की जगह तक्षशिला होना चाहिए था। खैर देखो, आधुनिक पाकिस्तान और अफगानिस्तान के इलाके मौर्य साम्राज्य के अंदर थे। तो आप बताइए कि आधुनिक जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के इलाके मौर्य साम्राज्य के समय की बात हो रही है, उस समय तो अंदर ही थे, ठीक है, तो ये सही है, ठीक है। वर्तमान में पूछोगे तो बाहर थे, क्योंकि इसको देखकर यदि किसी बच्चे ने इस चैप्टर को नहीं पढ़ा है तो 100% इसका आंसर बिना पढ़े वो क्या देगा कि मौर्य साम्राज्य के बाहर थे, यही देगा वो, और उसका आंसर हो जाएगा गलत। चंद्रगुप्त के विचार जो है अर्थशास्त्र में लिखे गए हैं। चंद्रगुप्त के जो विचार हैं अर्थशास्त्र में लिखे गए हैं, बिल्कुल गलत बात है। क्या चाणक्य ने चंद्रगुप्त के बारे में लिखा था अर्थशास्त्र में? नहीं, उन्होंने तो साम्राज्य के बारे में लिखा था अर्थशास्त्र में। कलिंग जो है वो बंगाल का प्राचीन नाम था, ये मैंने मैप में आपको दिखाया, बिल्कुल गलत बात है ये तो, यहाँ पर आना चाहिए था कलिंग उड़ीसा का प्राचीन नाम था। अशोक के ज़्यादातर अभिलेख जो है वो ब्राह्मी लिपि में लिखे गए हैं, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने आपका चैप्टर जो है वो बिल्कुल कंप्लीट कर दिया है। और हालांकि आप इन प्रश्नों को भी देख सकते हैं, उन समस्याओं की सूची बनाओ जिनका समाधान जो है अशोक धम्म द्वारा करना चाहता था। तो आप जो हैं इनको आप सोचें, एक बार आप देखा करिए इन क्वेश्चंस को कि चैप्टर में जो है वो क्या था ऐसा जो इन क्वेश्चन का आंसर हो सकता है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। Thank you.